है गाईज चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाए ताकि आपको नई वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीज़े चैनल को अब लेख सकते हैं एक लाग रुपे तक कर लोन बहुत ही आसान कि इस तो पर आपको यहां पर लोन मिल जाएगा बहुत ही कम इंटरस्ट पर अगर आप यह वीडियो पूरा देख लेंगे तो आपको समझ आज आज आगा किस तरी सा आपने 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 आप लोन के लिए क आपको 110% मिल जाएगा कितने दिनों के लिए आपको यह लोन मिलेगा कैसे आपको यह लोन मिलेगा वो समय आपको बताऊंगे वीडियो स्क्रेप मत करना चले सुरू करते हैं कि यहां पर देख सकते हैं आप यहां पर लोन ले सकते हैं क्रेट कार्ड ले सकते हैं इंवेस्टमेंट कर सकते हैं आप लोन लोन अपर देख सकते हैं आपको यहां पर लोन बीट कर सकते हैं मिल अगर आपके पार डोकुमेट हैं क्या करना है लोन को डोकुमेंट क्या चाहिए आपको यह सब कुछ में आप पर बताने वाला हूँ वीडियो स्कीफ मत करना तो आप यहां पर लोन की बात करूँ तो आप यहां पर प्रसन लोन ले सकते हैं बिजनिस लोन ले सकते हैं होम लोन ले सकते हैं प्रोपटी लोन ले सकते यहाँ पर प्रसुनर लेने के लिए और दूसरा आपको यहाँ पर हाई डिस्परसल मुट मिल सकता है 1 लग रूप Code प्चीस लाग रूपे तक लूँन आपको यहां पर मिल जाएगा अग्र आप इन्ट्विजल है यहां फिर अगर आप यहां पर फिल करेंगे अपनी अप्लिकेशन ठीक है फ्लेक्सिबल टैनोर यानि आप यहां पर एक साल से लेकर पास साल के लिए यहां पर लोन आप ले सकते हैं तो यह है यहां पर बेनेफिट्स अगर आप यहां पर लोन के लिए अपलाई करना चाहते हैं आप ब के बीच होनी चाहिए आपकी income कम से कम 15,000 रुपी महीना होनी चाहिए आपको यहाँ पर मिल सकता है 15,000 रुपी तक का लोन और आपको कम से कम work experience होना चाहिए एक महीने का और मैंकर यहाँ पर basic documents की बात करूँ तो आपको यहाँ पर के वासी documents के अंदर आधार काट पैन काड़ करनी है अपने आधार कार्ट पैन कार्ट जितनी भी आपकी डिटेल है वह आपको online submit करने के submit करने वह मैं आपको आगे बताऊंगा ठीक है जब आप application submit कर देंगे उसके बाद जो आपके documents है इनके जो relationship manager है आपसे appointment लेंगे आपके जो documents है physically आपसे लेंगे और उसके बाद verification ह होगी आपके documents की अगर verify हो जाते हैं आपके documents तो उसके बाद जो है आपका loan April हो जाएगा और जो loan amount है बहुत ही जल्दी dispersal हो जाएगी आपके उस bank account के अंदर जिस bank की आपने statement यहाँ पर दी होगी तो गाईज अगर मैं बात करूँ यहाँ पर documents की तो आपको documents में आपको सबसे पहले यहाँ पर photo identity proof में pen card और आधार card देना होगा address proof में आपको यहाँ पर आधार card, passport, electricity bill, telephone bill, bank account statement, rent agreement, post paid mobile bill, इन में से आपको एक documents दे सकते हैं, income proof में आपको यहाँ पिछले 3 मैने की latest salary slip देनी होगी अगरा आप salary individual है, पिछले 2 साल का firm 16 और पिछले 2 साल की ITR को पी आपको यहाँ पर देनी होगी और आप यहा documents जो आपको यहाँ पर देने हैं, तो चले गाई जब आपको बताता हूँ, यहाँ पर आपने personal loan के लिए application किस तरह से fill करनी है, सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना डालना है first name, उसके बाद middle name, उसके बाद last name, उसके बाद अपना mobile number, आपकी city और आपका profession, वो आपको यह state कौन सा है, date of birth, आपका gender, married है या फिर single है, वो डाल देना है, pen card number और आधर card number, यह डालने के बाद आपने next करना है, जब आप इस सब कुछ complete साई से fill कर देंगे, उसके बाद आपने इसको next कर देना है, next करने के बाद आपको यहाँ पर documents upload करने है, साई documents upload करने के बाद, verify हो जाएंगे, verify होने के बाद, जो loan amount है, आपके bank के अंदर दे दी जाएगे, आपका loan अगर April होता है, सबसे ज़्याद important आपके documents, documents complete तो loan आपको मिल जाएगा, अगर नहीं complete है, तो नहीं मिलेगा, मुझे loan नहीं लेना है, इसलिए मैं आपको यहाँ पर complete करके नहीं दिख करना है, documents upload करने है, उसके बाद physically आपके documents verify होंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर loan मिलेगा, तो अगर आपको मिलता है loan, तो बाई, comments बोक्त में जुरू बताए, वीडियो को like करे, चैनल सब्स्राइब कर लिजेगा, अगर आप नहीं मने, तो यहाँ पर financial issues आपको यहाँ पर मिलती रहती है, सुझाय, सुगाय चैले मिलता है करेकने वीडियो के साथ, आज के लिए बस इतना है, यह वीडियो देखने लिए बहुत बन धनिवाद, thank you so much